हाई गाईज वेलकम बेक तो मैं चैनल मैं हुसका मावल मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपको स्वागत है तो अगेन बहुत इंट्रेस्टिंग एक चीज में आज आपके साथ शेयर करूंगी जो वाकई में कारागार है और इसे बॉलिवुड में काफी प्रिफरेंस दी जात से नाभी पे सिर्फ वह चीज को यूज करने के बाद आपका टमी एरिया किस तरह से अंदर जाएगा क्योंकि सब्सदर पैट नाभी के आसपास की जगह पे उतना पेट निकला होता है और उस एरिया को किस तरह से हमें तक करना है यानि अंदर करना है और बिल्कुल सपार् क्या है वह कैसी चीज है चलिए वीडियो में आगे दिखाते हैं पैन लेना है और इस एक चीज में अखेगा कि आपको जो प्योर मस्टर्ड ओयल में चाहे है मार्केट में अगर आपको प्योर में जाए तो बहुत अच्छा है आप सरसू का तेल इसमें डालिए मैं एक से प्योर मेने के लिए बना के रख लेती हूं तो मुझे कापी एजी रहता है तो इसमें आपको मालने के चाहिए एक कप के लगभा सरसू का तेल चाहिए तो सरसू का तेल नहींगी इसे आपको गरम बढ़ना है इसके बाद में आपे पैराशूट किया किसे भी करने आपको 15-6प डालते रहे तो क्या चाहिए 5-6 य स्षी ऑलने मालना है मैं ऑनदाजे पे अम्राइब को घनांध मैं में बनाती रहती हूं तो मुझे आगिे रहता रहता है कि इसमें क्या करना है क्या नहीं करना है integrated उसके बाद हमें डाल चीनी तो यह दाला डालना है पालबर मत डाल यह तो कि यह एल बेस होता है ज़्यादा एफेक्ट करेगा तो आपको यह डालना है इसमें 45 इस्टिक इसके बाद आपको इसे पकने देना है ऐसे ही जब यह पकने लगे इस बैन उसके बाद आपको वन टेबल स्पून इसमें अजवाइन डालनी है और मैंने सर्सो के तेल के साथ जो मैंने इससे बादा है था वो मैंने इस बोला भी था कि वह विंटर में इजी होके लगा सकते हैं लेकि समर्स में थोड़ा सब प्रब्लम क्योंकि उतना ज्यादा हीट में करेगा आपकी बॉड़ी में और जो नागल तेल है वो उसकी तासिय को बिल्कुल क्या बोलते हैं कि बराबर रखेगा ना ज्यादा गरम ना थढ़ना तो इसलिए दो और मैंने उसके इससे पहले मैंने प्यूर सर्सो के तेल ने बनाया था यह दिहार में रखना है आपको यह सारे चीज़े डाल के इसके बाद आपको इसमें क्याम पर यानि कॉपूर डाल है तो अच्छे से पका ले ले लाएं प्काना कि इसमें पकी गया है समझ लीजे क्योंकि हमारा अजवाईन भी हो गी है और हमारा दाल चीनी भी हो गया है और कपूर भी मेट हो जाएगा देन उसके बाद आपको इसे बंद कर देना है और ढख के रख देना है जब तक यह ठंडा ना हो जाए इसके बाद में बताती हूं कि आपको नेक्स प्रोसस क्या करना है इसको लगाना है क्योंकि प्लेम तो नहीं लगाना है इसको लगाने क इसको ऐसे फटके में रख दूंगी और जब यह ठंडा हो जाएगा दर में आप लोगो को बताऊंगी कि क्या करना है आपको तो यहां पर यह अभी पूली क्रास थंडा नहीं मुआ है लेकिन मुझे वीडियो बना रहा है तो मैं आप लोग साथ मन लिखाते हुआ आप इसे स्ट्रीम कर लीजेगा और इमान की चले यह ठंडा होने में आपको भी एक से इंटेर गूंपा लगेगा तो यही गर्मिया है तो इसके आप इस बॉटर में भर सकते हैं कुआ जो अटने ऐजी ओके भाहा रख साथे हैं और चांगे रखें कि यहां भी से ऐसे ही ले रही हूँ मैंने फूरा सोय ले देसा आपो आपको दिखाती हूं कि मैं मत क्या करोगी आपने लोवर का लोवर का इस्टाजबल कपला लीज़ च Pablo him इसके बार आपको क्या था को माझने इस ओग रहे हूं इसके आपको क्या रहना है इसोयал को लोगी पेष केे लिख हैं और आपने पेट के अरिय है यह प्रेट के अरिया पर अपने एक लिख जह को बहा है जो ब्लेट नहीं बहुता है वहां पे सरुलाइब जाता है और आपको पैल दिखाई देनी लबता है तो इस तरह से आपको रब करना है ताकि जो भी और वह अंदर जाए वहां पी करमाहत आए और जो ब्लेट सर्कुलेशन है वह चलना स्टार्ट है मैं अभी रब नहीं करें हैं उसके बाद जब भी लगाए रब करें मैं पेट के लिया के लिए से रूज करती हूँ आपको यह इसी तरह आपको कपड़े के साथ भी करना है और इस तरह से खुब टाइटली मतलब कि यह ध्यान रखेगा है कि चाहे कपड़ा आप ले और चाह मैंसे क्या होगा जो ऑईल है वह इधा रुधार नहीं जाएगा और जो ऑईल है वही पैट सौप होगे तूरा अंगर जाएगा और ऐसा आपको पंद्रा दून करना है उसके बाद आप देखेगा वहा का जो सेलुलाइट है वह चला गया बेर्स्कूल नेशन तेज हो गया सिर्फ इस चीज को करके अपनी पेट को गर्माहार देके अपनी नाभी के असपास के गर्माहार देके आप उस जगह के पैट को गला सकते हैं आपने देखा होगा लोग बोलते हैं यह बैट लगा लो वो बैट लगा लो हीट के लिए यह वो आज यह एक ऐसी चीज है जो अगर आप वैसे बोले तो काफी कॉसली है लेकिन सिर्फ आप इसे घर में इस तरह से यूज़ करके अपने नापी के आसपास की चल्पी को चुटकियों में गायब कर सकते हैं वीडियो जरसाब इंफोर्मेटिव लगा हूँ लाइक कर दीजेगा चैनल पसंदेगा तो पड़ा बड़ा सबस्क्राइब करेगा मिलती हूँ बहुत ही जोदी एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए लिए बाइ